सुप्रभातम। आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। मैं जय किशोर सिंह आज आपके बीच जार्ज पंचम की नाक शीर्षक व्यंग प्रधान कहानी लेकर उपस्थित हूँ। आज की कक्षा में मैं आप सबों को कहानी की प्रस्तावना यानी भूमिका से रूबरू करने का प्रयास करूंगा। छात्रों, प्रस्तुत अध्याय साहित्य की कहानी विधा है। यह एक ऐसी रचना है जिसमें कमलेश्वर जी ने संपूर्ण व्यंग्य मानव मुखमंडल के श्रेष्ठ अंग नाक पर केंद्रित किया है। नाक को मान, सम्मान, प्रतिष्ठा, इज्जत इत्यादि का प्रतीक मानते हुए भारतीय सरकारी तंत्र की बखिया उधेड़ दिया है। अंग्रेज अधिकारी जार्ज पंचम की नाक को केंद्र बनाकर स्वतंत्र भारत के शासकों, प्रशासकों पर करारा व्यंग्य किया है। इसका कारण यह है कि अंग्रेजों के सात समुंदर पार चले जाने के बाद भी भारत औपनिवेशिक मानसिकता से मुक्त नहीं हुआ है। आज़ादी के बाद भी भारत के शासक मानसिक रूप से अभी भी गुलाम हैं। इसकी कहानी ऐसी है कि जब इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ अपने पति के साथ भारत के दौरे पर आने वाली थीं, तो उनके स्वागत में दिल्ली नगरी को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था। किंतु सरकार का यह कार्य देशभक्तों को अच्छा न लगा। ऐसे में इंडिया गेट पर लगी जार्ज पंचम की मूर्ति की नाक किसी देशभक्त ने तोड़ दी। गुलाम सरकार मूर्ति की नाक लगाने हेतु मूर्तिकार को बुलाई और यह आदेश दी कि किसी मूर्ति या किसी जिंदा आदमी की नाक काटकर मूर्ति की नाक को फिट किया जाए। फलतः देशभक्त मूर्तिकार ने सरकार के खोखलेपन और गुलाम मानसिकता को आलोकित करने हेतु सरकार को विवश कर किसी जिंदा व्यक्ति की नाक काट कर मूर्ति पर फिट कर दिया। लेखक कमलेश्वर जी ने सरकार एवं देश के ऐसे लोगों पर व्यंग्य किया है जो भारत में रहकर भी परदेशियों के गुलाम बने हुए हैं। रहते भारत में हैं, अन्न और जल ग्रहण करते भारत का हैं, किंतु इतने दिनों के पश्चात भी उनके मन में अभी भी अंग्रेज़ों के प्रति वही मान, सम्मान, स्नेह और आदर का भाव भरा हुआ है। लेखक ने इस कहानी के माध्यम से हम पाठकों को यह संदेश देने का प्रयास किया है कि हमें अपने देश की चिंता करनी चाहिए, हमें देशभक्त बनना चाहिए, हमें कभी भी कतई भी गुलाम मानसिकता का शिकार नहीं होना चाहिए।